नमस्कार बंसल वास्तु रिश्ट्राइब नमस्कार बंसल वास्तु कंसल्टेंट आज मैं आपको बताने जा रहा हूं नौर्थ फेसिंग प्लोट के अंदर बने हुए घर के बारे में वास्तु शास्तर के अनुसर यदि इस परकार से घर बन जाता है तो उस घर में किस तरह की समस्यें देखने को मिलती है आपका जो घ बत इनौर्थ वेस्ट में यानि वाइवेकोने में डिखाया गया घर से jak निकलती है तो नौर्थ फेस्ट के हिस्टे से बाहर जाते हैं ओपन एरिया यूर्थ में भी है वेस्ट में और सौथ में भी है बनी हुई बिल्डिंग आपकी इस्ट वाल पर यानिंपोरव की दिवार पर पूरी पूरी आपकी बिल्डिंग बनी हुई है और आपने अपने बिल्डिंग एज पर वास्तु बनाई हुई है आपके यहाँ पानी का अंडरगाउंड टेंक सम्मर्शिबल भी सही दिशा में बने हुए यानि नौर्थिस्ट में आपने पानिक अंडर्गाउंट टेंक बनाये हुआ है सम्मर्शिबल लगाये हुआ है तब भी ऐसे घर में रहने वाला हर एक वक्ति बेवजय बेचैन रहेगा उसके पीछे कई कारण बनते हैं सबसाइब पहला कारण जो बनता है वो कारण बनता है कि पूरी की पूरी बिल्डिंग आपने इस्ट की दिवार पर बनाई है वेस्ट में ओपन एरिया रखा है दूसरा कारण क्या है जो आपके यहां फर्ष की ढलान है वो सारी की सारी फर्ष की धलान साथ हिस्ट से साथ वेस्ट की और और साथ वेस्ट से वेस्ट होते वे नॉर्थ वेस्ट की और आती है ऐसे ही नॉर्थ हिस्ट से नॉर्थ होते वे नॉर्थ वेस्ट की और फर्ष की धलान आती है तो इसके करण घर में रहने वाला हर एक मेंबर बेवजब बीचेन रहता है और ऐसे घर में रहने वाले व्यक्ति के जो काम हैं वो भी बिल्कुल लास्ट मुमेंट पर आकर बनते हैं अधिकतर देखने में आता है जो व्यक्ति ऐसे घर में रहते हैं उस घर में रहने वाली जो महीला है जो लेडिस है उन्हें बाहर जाकर भी काम करना पड़ता है यह दिया आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप अपने घर का वास्तु जरूर सही करें आपका घर इस प्रकार से बना हुआ है और आपको बहुत ज़्यादा प्रेशानी है तो मैं आपको कुछ उपाई जरूर बताना चाहूंगा आपने अपने यहाँ पर क्या काम करना है जो आपके अपनी साथ की दिवार है साथ वेस्ट से साथ होते हुए साथ येस्ट तक और स कम से कम 2 फिट उची जरूर करनी है इसी के साथ आपको एक काम और करना है आपके यहाँ फर्ष तूटा हुआ है या उचा नीचा हो गया या बैट गया है तो आप अपने फर्ष को भी सही कराएंगे तो भी आपको रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा आज की वीडियो में म वाले मेंबर में देखने को मिलते हैं आप जरूरत से ज़्यादा प्रेशान है तो आप मेरी वास्तू से सम्मंदित और वीडियो भी जरूर देखे मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर 500 प्लस वीडियो अफ्लोड की हुई है आप मेरी ये सभी वीडियो देखकर भी अप इसे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं आप अपना कीम्ति समय निकाल कर मेरी वीडियो देखते हैं उसके लिए मैं आपका तया दल से धन्यवाद करता हूं इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नवी शेपर सर्चा करेंगे तब तक के लिए नमस्कार झाल